नमस्ते दोस्तों, Vivekananda Academy of Human Excellence में मैं उर्मिला सोलंकी आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं नौवीं कक्षा का सेकेंड लेसन, जिसका नाम है दुख का अधिकार। लेसन का नाम है दुख का अधिकार और इसके लेखक हैं यशपाल। अभी हम देखेंगे सवालों के जवाब। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर एक दो पंक्तियों में दीजिए। क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की पोशाक को देखकर हमें क्या पता चलता है? सॉल्यूशन है, किसी व्यक्ति की पोशाक को देखकर समाज में उसके अधिकार और दर्जे को निश्चित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर दो, खरबूजे बेचने वाली स्त्री से कोई खरबूजे क्यों नहीं खरीद रहा था? खरबूजे बेचने वाली स्त्री से कोई खरबूजे इसलिए नहीं खरीद रहा था क्योंकि उसका जवान बेटा कल ही मृत्यु का ग्रास बना था। मतलब कल ही उसके बेटे की मौत हो गई थी। किसी की मृत्यु के समय उस घर में सूतक का प्रावधान होता है। प्रावधान मतलब कि अगर किसी के घर में कोई किसी की मौत होती है तो उस घर में सूतक होता है और उसी के घर से कोई भी कोई चीज़ खा नहीं सकता है। उसके परिवार वालों के हाथ का लोग न खाते हैं और न ही पानी पीते हैं। ऐसे में वह स्त्री खरबूजे बेचने बाजार चली आई। लोगों को यह बहुत घृणास्पद बात लगी। उनके अनुसार वह जानबूझकर लोगों को, लोगों का धर्म नष्ट कर रही थी, इसलिए कोई उसके खरबूजे नहीं खरीद रहा था। क्वेश्चन नंबर थ्री, उस स्त्री को देखकर लेखक को कैसा लगा? सॉल्यूशन है, उस स्त्री को देखकर लेखक को उससे सहानुभूति हुई और दुख भी हुआ। वह उसके दुख को दूर करना भी चाहता था, पर उसकी पोशाक अड़चन बन रही थी। क्वेश्चन नंबर फोर, उस स्त्री के लड़के की मृत्यु का कारण क्या था? सॉल्यूशन है, उस स्त्री के लड़के की मृत्यु एक सांप के काटने से हुई जब वह मुंह अंधेरे खेत से पके खरबूजे चुन रहा था।
क्वेश्चन नंबर फाइव, बुढ़िया को कोई भी क्यों उधार नहीं देता? सॉल्यूशन है, बुढ़िया बहुत गरीब थी, अब बेटा भी नहीं रहा तो लोगों को अपने पैसे लौटाने की संभावना नहीं दिखाई दी, इसलिए कोई भी उसे उधार नहीं दे रहा था। अब हम देखेंगे 25-30 शब्दों में प्रश्न का उत्तर। निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर 25-30 शब्दों में लिखिए। क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन में पोशाक का क्या महत्व है? सॉल्यूशन है, पोशाक हमारे जीवन में, पोशाक का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। पोशाक मात्र शरीर को ढकने के लिए नहीं होती है, बल्कि यह मौसम की मार से बचाती है। पोशाक से मनुष्य की हैसियत, पद तथा समाज में उसके स्थान का पता चलता है। पोशाक मनुष्य के व्यक्तित्व को निखारती है। जब हम किसी से मिलते हैं तो पहले उसकी पोशाक से प्रभावित होते हैं तथा उसके व्यक्तित्व का अंदाज़ा लगाते हैं। पोशाक जितनी प्रभावशाली होगी, लोग उतने अधिक प्रभावित होंगे। पोशाक जितनी प्रभावशाली होगी, लोग उतने ही अधिक प्रभावित होते हैं। क्वेश्चन सेकंड, निम्नलिखित प्रश्न का 25-30 शब्दों में लिखिए। निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर 25-30 शब्दों में लिखिए। पोशाक हमारे लिए कब बंधन और अड़चन बन जाती है? सॉल्यूशन है, पोशाक हमारे लिए बंधन और अड़चन तब बन जाती है जब हम अपने से कम दर्जे या कम पैसे वाले व्यक्ति के साथ उसके दुख बांटने की इच्छा रखते हैं, लेकिन उसे छोटा समझकर उससे बात करने में संकोच करते हैं और उसके साथ सहानुभूति तक प्रकट नहीं कर पाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, लेखक उस स्त्री के रोने का कारण क्यों नहीं जान पाया? लेखक के पास उस बुढ़िया के रोने का कारण जान सकने का कोई उपाय नहीं था। लेखक की पोशाक उसके इस कष्ट को जान सकने में अड़चन पैदा कर रही थी, क्योंकि फुटपाथ पर उस बुढ़िया के साथ बैठकर लेखक उससे उसके दुख का कारण नहीं पूछ सकता था। इससे उसकी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचती, उसे झुकना पड़ता।
भगवाना अपने परिवार का निर्वाह कैसे करता था? भगवाना शहर के पास डेढ़ बीघा भर जमीन में खरबूजों को बोकर परिवार का निर्वाह करता था। खरबूजों को डालिया में बाजार में पहुंचाकर लड़का स्वयं सौदे के पास बैठ जाता था। क्वेश्चन नंबर फाइव, लड़के की मृत्यु के दूसरे ही दिन बुढ़िया खरबूजे बेचने क्यों चल पड़ी? सॉल्यूशन है, लड़के की मृत्यु पर सब कुछ खर्च हो गया। बुढ़िया बहुत गरीब थी, उसके पास न तो कुछ खाने को था और न पैसा था। लड़के के छोटे छोटे बच्चे भूख से परेशान थे। बहू को तेज बुखार था, इलाज के लिए भी पैसा नहीं था। इन्हीं सब कारणों से पैसे पाने की कोशिश में वह दूसरे ही दिन खरबूजे बेचने चल दी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बुढ़िया के दुख को देखकर लेखक को अपने पड़ोस की संभ्रांत महिला की याद क्यों आई? लेखक के पड़ोस में एक संभ्रांत महिला रहती थी। संभ्रांत यानी कुलीन, अमीर। उसके पुत्र की भी मृत्यु हो गई थी और बुढ़िया के पुत्र की भी मृत्यु हो गई थी, परंतु दोनों के शोक मनाने का ढंग अलग अलग था। बुढ़िया को आर्थिक तंगी, भूख, बीमारी मुंह खोले खड़ी थी। वह घर बैठकर रो नहीं सकती थी, मानो उसे इस दुख को मनाने का अधिकार ही न था। जबकि संभ्रांत महिला को असीमित समय था, असीमित उसके पास बहुत सा समय था। अढ़ाई माह से पलंग पर थी, डॉक्टर सिरहाने बैठा रहता था। लेखक दोनों की तुलना करना चाहता था, इसलिए उसे संभ्रांत महिला की याद आई। Academy of Human Excellence, I am Urmila Salunki. दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं छठी कक्षा से पहली कविता है जिसका नाम है वह चिड़िया जो, और आज हम इसके क्वेश्चंस एंड आंसर्स यानी कि सवाल जवाब देखने वाले हैं। कविता का नाम है वह चिड़िया जो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस उस चित्र को कागज पर बनाओ। इसका सॉल्यूशन है, कविता को पढ़ो और अपनी कल्पना से चित्र बनाओ। जैसे दाना चुगती, दूध पीती, कटोरे में मुंह डालती चिड़िया आदि। आपको क्या करना है, अपने मनपसंद चिड़िया का चित्र बनाकर रखना है।
क्वेश्चन नंबर टू, तुम्हें कविता को कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखो। सोल्यूशन है प्यारी चिड़िया। और भी अलग अलग से आप इसको शीर्षक दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। चिड़िया जिन चीज़ों से प्यार करती है वो इस प्रकार है। एक, चिड़िया को खेत में लगे जौ बाजरे की फलियों से प्यार है। उसे जंगल में मिले एकांत जहाँ वह खुली हवा में गाना गा सकती है, उसे प्यार है। उसे इस एकांत से क्या है? प्यार है। उसे नदी से प्यार है जिसका ठंडा और मीठा पानी वह पीती है। यह चीज़ें उसे आज़ादी का एहसास दिलाती है, इसलिए वह इन सबसे प्यार करती है। क्वेश्चन नंबर फोर, कवि ने चिड़िया को छोटी, संतोषी, मुँह बोली और गर्बीली चिड़िया क्यों कहा है? सॉल्यूशन है, चिड़िया छोटे आकार की थी और किसी भी बात को बोलने से नहीं झिझकती है, इसलिए कवि ने उसे छोटी और मुँह बोली कहा है। वह संतोषी स्वभाव की है, अतः कवि उसे संतोषी कहता है। चिड़िया को अपने कार्य पर गर्व है क्योंकि वह नदी के बीच से पानी पीने जैसा कठिन कार्य सफलतापूर्वक कर जाती है। यही कारण है कि कवि ने चिड़िया को गर्बीली कहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव, आशय स्पष्ट करो। क, रस उंडेल कर गा लेती है। ख, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। अब हम देखेंगे क से रस उंडेल कर गा लेती है, इसका आशय। इस पंक्ति में चिड़िया बंधन मुक्त और खुश होकर इतना सुंदर और मीठा गाती है, मानो उसने सारा रस गाने में उंडेल दिया हो। ख, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। इसका भावार्थ है, इन पंक्तियों में चिड़िया की कार्यकुशलता को दर्शाना चाहा है। इन पंक्तियों में चिड़िया की कार्यकुशलता को दर्शाना चाहा है। वह जल के बीच में स्थित मोती को भी ढूंढ लेती है। वह तेज बहती नदी से भी पानी पी लेती है। अब हम देखेंगे व्याकरण। वह चिड़िया जो इस कविता से जो व्याकरण है वह हम देखेंगे। इसमें से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, नीले पंखों वाली चिड़िया, सबसे ऊपर वाली दराज। यहाँ रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। ये शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। अतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष्य है। यहाँ वाला स्लैश वाली जोड़कर बनने वाले कुछ और विशेषण दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़ो। जैसे कि यहाँ पर कुछ शब्द दिए हुए हैं। मोरों वाला बाग, पेड़ों वाला घर, फूलों वाली क्यारी, खादी वाला कुर्ता, रोने वाला बच्चा, मूछों वाला आदमी। अब हम देखेंगे इसका सॉल्यूशन। रंग बिरंगे मोरों वाला बाग। पहला शब्द हमें कौन सा सिर्फ दिया हुआ था? मोरों वाला बाग। यहाँ पर आंसर क्या आएगा? रंग बिरंगे मोरों वाला बाग, हरे भरे पेड़ों वाला घर, लाल फूलों वाली क्यारी, सफेद खादी वाला कुर्ता, बहुत रोने वाला बच्चा, लंबी मूछों वाला आदमी। व्याकरण से सेकंड क्वेश्चन नंबर, वह चिड़िया डैश डैश जुंडी के दाने रुचि से डैश डैश खा लेती है। वह चिड़िया डैश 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 रस उंडेल कर गा लेती है। कविता की इन पंक्तियों में मोटे छापे वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से खाने के ढंग की और दूसरे वाक्य में रस उंडेल कर गाने के ढंग की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये दोनों क्रिया विशेषण है। नीचे दिए वाक्यों में कार्य के ढंग या रीति से संबंधित क्रिया विशेषण छांटो।
क, सोनाली जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूसने लगी। गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई। भूकंप के बाद मुजफ्फराबाद की जिंदगी धीरे धीरे सामान्य होने लगी। कोई सफ़ेद सी चीज धप्प से आंगन में गिरी। इबोबी फुर्ती से चोर पर झपटा। तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया। यह पत्र मिलते ही फौरन घर चली आओ, आज अचानक ठंड बढ़ गई है। सॉल्यूशन है सोनाली जल्दी जल्दी। इसका आंसर क्या है? जल्दी जल्दी। ख से गेंद लुढ़कती हुई। आंसर क्या है? लुढ़कती हुई। भूकंप के बाद मुजफ्फराबाद की जिंदगी क्या है? आंसर धीरे धीरे। घ से आंसर कौन सा है? धप्प से। ग से फुर्ती से। च से सहम कर। फौरन अचानक। ये क्या है? इसके जवाब है।